बात Holi की हो और फिर अंदर से मह और आत्मा मंत्र मुक्त न हो, ये कभी हो नहीं सकता है। लेकिन हम आज आपको बात करने वाले हैं Bihar की Holi के बारे में, वो भी नेताओं की Holi कैसी होती है। तो Bihar के नेताओं की Holi भी गजब होती है। सभी के Holi खेलने का तरीका बहुत ही निराला होता है। लोगों को भी इनकी Holi बहुत पसंद आती है। Lalu यादव जब Bihar के मुख्यमंत्री थे तब उनकी कुर्ता फाड़ Holi की चर्चाएं खूब होती थी। Lalu यादव अपने आवास पर आए विधायकों और कार्यकर्ताओं के कुर्ता फाड़ दिया करते थे। वहीं Lalu यादव का भी कुर्ता फटा होता था, जबकि उनका शरीर रंगों में डूबा होता था। Lalu यादव की कुर्ता फाड़ Holi की तस्वीर आज भी सोशल मीडिया पर मौजूद है और समय-समय पर वायरल होती रहती है। बताया जाता है कि Lalu यादव की Holi की चर्चा दिल्ली तक की जाती थी। Lalu यादव का दौर ही अलग था। उस वक्त वह अपने दरवाजे पे खुद ही ढोल मंजीरा लेकर मौजूद होते थे। वह गाना भी गाते थे। यह कहना गलत नहीं होगा कि Holi का त्यौहार Lalu यादव को काफ़ी प्रिय था। Lalu यादव के बाद लोक जनशक्ति पार्टी के नेता रामविलास पासवान की भी Holi अनोखी हुआ करती थी। उनके घर भी Holi का खूब रंग जमता था। दरअसल यहाँ रंगों के टब में लोगों को फेंक दिया जाता था, लेकिन रामविलास पासवान के बाद उनके बेटे चिराग पासवान ने इस परंपरा को बनाए रखा है। यहाँ भी अब भी टब में लोगों को फेंका जाता है और Holi खेली जाती है। लोग खूब मस्ती करते हैं। बता दें कि टब में घोले गए रंग इतने गाढ़े होते हैं कि कई दिनों तक यह निकल ही नहीं पाते। अब बात Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार की Holi की करें तो Nitish कुमार की Holi भी काफ़ी धूमधाम से होती है। मुख्यमंत्री एक अन्य मार्ग स्थित आवास पर लोगों को Holi के मौके पर सुबह से ही इकट्ठे करते रहते हैं। Holi गायकों से लेकर नेताओं का जमावड़ा लगा रहता है। कई लोग यहाँ Nitish कुमार के पैरों पर अबीर लगाकर उनसे आशीर्वाद लेते हैं तो कुछ लोग उनके ललाट पर अबीर लगाते हैं। यहाँ सुरक्षा के भी पुख्ते इंतजाम किए जाते हैं। Holi में बनने वाले व्यंजन के स्टॉल भी लगाए जाते हैं। वहीं बात अब करें तो मंत्री Tejpratap यादव भी Holi जबरदस्त तरीके से मना रहे हैं। क्योंकि Lalu यादव की गैर मौजूदगी में, यानी कहें कि Lalu यादव अस्वस्थ चल रहे हैं, तो Tejpratap उनकी कमी को खलने नहीं देते। उनके आवास पर भी Holi का उत्सव मनाया जाता है और यहाँ कई कलाकार अपने कला को पेश करते हैं। तो तेजस्वी यादव भी Holi खेलना काफ़ी पसंद करते हैं, जो Bihar में मौजूदा समय में डिप्टी सीएम है। वह इस दिन सबसे पहले अपनी मां राबड़ी देवी का आशीर्वाद लेते हैं, उसके बाद अपने कार्यकर्ताओं के साथ Holi खेलते हैं। अगर बात करें Bihar में बीजेपी की, तो बीजेपी के नेताओं भी Holi में पूरे जोर तरीके से सराबोर नजर आते हैं और कई नेताओं के घर पर Holi का जमावड़ा लगता है और Holi जमकर मनाया जाता है। यहाँ कार्यकर्ता से लेकर आम लोग एक दूसरे को Holi की बधाई देते हैं और अबीर गुलाल लगाते हैं।
साथ ही साथ पारंपरिक तरीके से ढोल और मंजीरा का भी गायन होता है। यह खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।